परमेश्वर की पवित्र नाम किस्तोती हो गए? परमेश्वर दे पाक नदी तारीफ हो गए? अब सब लोगों के सामने और संतों की बीच में कड़े होने के लिए कोई भी लायकता नहीं है ये परमेश्वर की दया है जो मुझे यहां पर गवाई देने के लिए प्रवो ने आउसर दिया है तो अदे दिर में आना संता दे वित्कारा के मैं जोग नहीं है लायक नहीं है पर परमेश्वर की पवित्र नाम किस तो थी हो गए? में एक नामदारी मसी की परिवार में पहिदा हुआ है मेरा जन्म एक नाम तारी परिवार वेचे मैं जन्मे है परमेश्वर का बड़ी योजना मेरे जीवन में इस परकार दा में अपनी परिवार में पहल उठा है जब मैं जन्म ले रहा था एक बात इस तरह हुआ है उन दिनों में डॉक्टर्स लोगों ने मेरा मम्मी और उनको बोला है ए आपरेशन यहां पर नहीं कर सकते यहां से 120 किलोमेटर दूर में जो बड़ी शहर है वहां पर इनको लेके जाना ज़दो मेरा जन्म होना सी ते डॉक्टरा ने सड़े परवार देजी उन्हों के है कि इस ता अपरेशन जो है जगते नहीं कर सकते एक सो वी किलोमेटर का तो दूरी ते है उस जगते जाके अपरेशन ज़रा होना होवेगा सब लोग इंतजार कर रहा है केस क्रिटिकल होता जा रहा है सारे लोग की इंतजार करें इस गाल दिली और एक सो बीस किलोमेटर जाना भी पहाड़ी इलाका है तो बहुत सारे आपको डौन होकर फिर वहां तक पहुँचना है एक सो वी किलोमेटर दा रस्ता जड़ा सी ओ पहाड़ी खेतर सी कदी उच्चा कदी नीवा और इस गुजर के वो सफर करना सी तब उस गंबीर हालात में मेरे मम्मे के पास मेरी मासी आया और उनको कहा आप इस टाइमें कोई भी आपको मदद ने कर सकता सिर्फ प्रभुएश मसी आपको मदद करेगा उस ख़ो गंबीर समस्या साधे कार्वेशी मेरी मासी जी साधे कार्वेश आये मेरी मम्मी जिनू कैन लगे इस हालत बेचे तो अपी कोई शायता नहीं कर सकता सिर्फ ने शिर्फ प्रभुयशम्सी है जो तो अपीश सायता कर सकता है दो दिन तक वो लोग वेट करते रहे दो दिन तक वो इंतजार करते रहे उसी टाइम मेरा मम्मी ने हास्पटल में बेड़ के उपर बैठ कर मेरी बासी की बाते सुनकर ऐसा प्रभू के अगे प्रादना किया है उसे समय मेरी मम्मी जी दो बैठ दे उते सी ते जिसतरा मेरी मासी जी ने कहा उसे तरह जो के प्रभू ये शुमसी इस तरह कर सकता है उन्हाने इस गलते विश्वास कीता और ऐसा प्रादना किया इस तरह न दवा किती परमेश्वर ये जो बच्छे जो पैदा हो रहा है चाहे वो लड़का हो लड़की हो मैं तेरी सेवा के लिए दे दूँगी जैसा ममी ने प्रादना किया तो मेरा ममी कहती थी उसी टाइम में ने मुझे ममी ने जनम दिया है ते जिदो मेरी ममी जी ने प्रादना किती उसे समय मेरी ममी जी ने मन दसेया कि मेरा जनम होया सी परमेश्वर की नाम किस तो थी हुए परमेश्वर देना दी तारीफ होए तो बच्छपन से मेरा ममी मुझसे कहती थी आप परमेश्वर की सेवा करना आपको मैंने प्रभू के लिए दे दिया है इस बात के लिए मैं तो योगी नहीं है जैसा वचन में लिखा है मां का घर्ब में से मैं तुझे चून लिया है वो बात प्रभू ने मेरे जीवन में पूरा किया और बचपन से मेरा मम्मे मुझे ऐसे सिखाता था पावे हम उस ठाइमे टीपियम सच्छाई को नहीं जानते थे अजाद चर्चों में जाते थे तब भी मेरा मम्मे मुझे ऐसे कहते थे आप बड़े होकर शादी ने करना और संत पॉल उसके समान सेवा करना अजाद कलिसे वे जान दे सी पर मेरी मम्मी जड़ी सी तो वड़ा होके व्या नहीं करना तो सेवा वेचे जाना है जे में संत पॉलूस ने सेवा किती है उस तरह तो सेवा करनी है लेकिन में कोई भी चर्च में जाते थे वहाँ पे हमें यही दिखते थे पास्टर और पास्टर का मिसस प्रबू की नाम किस तो दिव होगे प्रबू देना दी तारीफ होगे लेकिन कई साल भीतने के बाद एक बार ऐसे कन्वेंशन एक जगा पे चल रहे थे नगर कीतन में गए थे लोग वहाँ पे हम ये सचाई को देखा कन्वेंशन में आया बड़ी अच्छमबा किया है ये कौन सी संत लोग है शादी के बिना खैसे रहते है इस तरह दाए वाक्या जिस तरह तुस्य कन्वेंशन में चाहे हो उस तो पहला नगर कीतन देखा आग ल एक केमे विया तो बिना जीवन गुजार देने अज सारा कुछ उत्थे दे के मैं असी बड़े अच्छमबी होगे हरान होगे हम अजाद चर्च में होने के कारण क्योंकि असी जाद कलीशिया देवेसी शादी के बिना एक जीवन हो सकता है ऐसा भी है अमारा मन में नहीं आ सकता है एसादे करे मान वेच विने सी आया लेकिन परमेश्वर का धया आज में अपने आपको देखता है तो प्रभु कैसे मान को बदलता है कैसा सच्छाई सिकाता है कैसे दरम की मार्गों में चलाता है बहुत अच्छमबा लगता है जिदो मैं आज इस इना गल्ला नो देख दा हां, ते मैं हरान हो दा हां, के मैं तरम दे इमार के दे वेचे परमेश्वर चलूंदा है, के मैं मानब बदल दा है, के मैं सचाईद इमार के वेचे मानब तबदील करता है, एस सारिया गल्ला देख के मैं खोद भी हरान हो जादा परमेश्वर वफदार है, हमें समय समय पर, आमारी आत्मा के लिए जरूरत वच्छन, गिहराई वच्छन, जो हमें तब्दिल करता है, वो वफदारी से अमारे पास बेजता है प्रमेशल वफादार है जिड़ा डुंगया यहां वाले वचन जिड़े ने जो साथे माननू बदल देने जो सानू चाही देहान ओ समेश समेश ते प्रमेशल वफादार है तो सानू वचन जिड़े या दिंदारिंदा है उस तो बाद हमको बताया गया है मेडरास यूथ मीटिंग हो रहा है वहाँ पे जाना है तो हम खुशी से यूथ मीटिंग में गया और प्रवु ने पहला दिन पहली मीटिंग में मेरे साथ बजन संगीता पैंतालिस वा अध्याय दूसरी वचन आदी रात एक वजे की टाइम में लगग मेरे साथ बात किया तो जिदो मैं यूथ मीटिंग वेचे चिनए दे वेचे मदरास दे वेचे गया उस पहली मीटिंग दे वेचे परमेश ने जिबूर 55 हो दा दो वचन एक परमेश्वर की नाम किस तुदी होए परमेश दिना दी तारीफ होए उसी यूथ परमेश्वर की नाम किस तुदी होए जैसा अभी शेक मेने पाया है जैसा अभी शेक मेने पाया है ऐसा लग रहा है ते मैं चलते फिरते समय भी आस्मान में मैं उड़ रहा है परमेश्वर की नाम किस तुदी होए और दिन बीते बीते मेरे अंदर परमेश्वर का जलन ऐसा आया है ऐसा मैं प्राधना करता था प्रभू जैसा तुने मेरे लिए सलीप पे जान दिया है मुझे एक मोखा देना मैं भी तेरे लिए जान दूँगा परमेश्वर की नाम किस तुदी हो प्रभू देना दितारीफ होए उन दिनों मेरे मम्मी की बच्पन से जो कह हुआ शब्द है तूने सेवा में जाना मैं भी चाहता है सेवा में जाना या परमेश्वर के लिए जान देना या अपनी लहू बहाना तो संदो लोगों के पास जब आहे थे, संदो लोगों में पूछते थे या मिशन पूछते थे आपकी बुलाहट का वच्चन क्या है ते जिदो मेरी मपी ने में अभी ने सखाया सी के तूछ सेवा वे जाना है व्या निकरोना है और मैं कह रहा सी के मैंaufen्यों को शुलीब होते हैं मैं उन्हें याश्यू सुलीब देता गया मैं भी देना संत लोग का ने करता है सला लेंड़ वा से गया तो मैंने साथ दिन वर्त रखा मैं साथ दिन रोजा रखे है मैंने प्रभू से पूचा यह प्रभू मुझे सेवा के लिए बुलाता है मेरे साथ बात करना मुझे वचन से बात करना मैं प्रभू नो क्या है प्रभु जी यह तो मैंने सेवा लिग बलोना है तो वच्चन दे जिलिए मेरे ना गलबात करनी मैंने अपनी पढ़ाई को छोड़ दिया मैं अपनी पढ़ाई शड़ दिती उसी टाम प्रभु ने तीन दिन के दिन में तीन दिन की दोरान मेरे कमरा में ऐसा लग रहा था कोई इनसान अपनी कमर तक कुछ दिख रहा है चपल पहना हुआ है ओ पुराना जमाना का चपल जैसे ईश मसी का चपल जैसे जूतिया सिनिमा में देखते है वैसे चपल पाया है लंबा सा कोई कुर्टा पाया है और मेरे कमरा के अंदर आया तेंदे जिद रोजा सी मेरे कमरे देवेचे ऐस तरह मैंनो दर्शन होया कि एक चोड़ा जिदा पाया होंदा है और जिती जड़ी है जिदा तस्वीरां चासी देख देख दिया कि प्रभू ये शुम सी ने जिवे प्राणे जिमाने देवेचे जिती जड़ी पायी होई है उस प्रकार दा व्यक्ती जड़ा सी मेरे कमरे देवेच आया मैं देख रहा था लेकिन दुआ में बेटा हूँ और आकर मुझे बोल रहा है पहला शुम्यल की किताब पंदरवा ध्याए 17 वचन पड़ो मैं आत्मा जो होके दुआ कर रहा है प्रभू दा आत्मा मनों कह रहा है पहला सैमौल 15 बाप 17 वचन पड़ो मैं मन में सोच रहा था पहला शुम्यल 15 वध्याए में कौन सा बुलावट वचन है यह ऐसे मेरा मन मुझे बोल रहा है मैं सोच रहा है पहला सैमौल 15 बाप 17 वचन पड़ो यह बलाट वड़ा कोई वचन है यह ऐसे तरह है मेरा मान बोल रहा है लेकिन प्रभू दुबारा बोल रहा है पहले शुम्यल 15 वध्याए 17 वचन पड़ो प्रभु मेनो दुबारा कह रहा थी पहला सैमुल 15 बाप हो दा 17 बचन पड़ो एक जन कोई भी बाइबल पढ़कर तोड़ माद करके कोई भी पंदरा सैमुल 15 बाप हो दा 17 बचन पड़ो सैमुल ने आ किया जेस वेड़े तू आपनी नजर बेचे तोचस है ताप पला इस्राइल दे गोतां दा तू परदाण हीट राया अते जहोवा ने इस्राइल दा पाशा बांडली तेनू मसा कीता प्रमेश्वर की नाम किस्तुति होए प्रभु तेना दी तारीफ होए जैसा मैंने दुआ रोजा में प्रात्ना कर रहा था प्रभू संतों की हाथ मेरे सिर पे आना चाहिए मुझे बुला हटा होना चाहिए वैसे ही प्रभू ने मेरे साथ बात किया मैंने तुझे अभी शे किया है ये मैं दुआ कर रहा है थी के प्रभू जी मेरे बलाठ होनी चाहे देग Leo Kena संतां ना हाथ मेरे सेर्द देते हुए ते प्रमेशूर ने उसे तरह प्रमेशूर ने वच्चन दे तुवरा मेरे ना गाल बात किती प्रमेश्वर की नाम किस्तुति होए प्रभु दनारी तारीफ होए जैसा ये वच्चन मेरे पास आया मेरे अंदर ऐसा दिलेरी आया जैसा सौ शेर मेरे अंदर हो जैवे मैं वच्चन पढ़िया मेरे अंदर इनी दिलेरी आई कि जैवे सौ शेर मेरे अंदर होई इनी शक्ती दिलेरी आई प्रमेशर की नाम की सुति होए प्रभु दिनादी तारीफ होए आज भी मैं अपने जीवन को देखते ते मैं ऐसे समझता था कितनी सेवा में मैं कैसे अभी तक खड़ा हुआ है तो प्रमेशर की नाम की सुति होए वो वच्चन जो प्रभु ने मेरे साथ बात किया और जो दिलेरी मेरे साथ बात जो दिलेरी प्रभू ने मेरे अंदर दिया सेवा में मरने के लिए आना के लिए उस दिन जो फैसला किया है वो फैसला आज तक प्रभू की दया से मुझे आज तक आप लोगों के बीच में कड़ा किया है एक आखरी बाद ऐसा बोलना चाहते है इस दुनिया में अगर सबसे उत्तम काम अगर कोई करना चाहता है वो है प्रभु एश्मसी की सेवा करना इस दुनिया देवेचे जो कोई उत्तम काम कोई करना चाहता है तो सब तो उत्तम है प्रभु दी सेवा करनी इस से बढ़ कर कोई और उत्तम काम नहीं है इस तो वद के कोई होर वदिया जा उत्तम काम नहीं है परमेश्वर की नाम की सुथी होए परमेश्व देनादी तारीफ होए इसी प्रकार जो महिमा परमेश्वर की सेवा के लिए टाहराया है और किसी को वो महिमा नहीं दिया जाएगा तो जेड़ी महिमा जलाल परमेश्वर की सेवा लिए ट्राया जिसली सेव के लिए ठराया हुआ है ओ किसे मेमा हो और किसे व्यक्ति वास्ते नहीं है परमेश्वर की नाम की सुधी होए प्रबु देनादी तारीफ होई और सेवा में एक कास बात मिलती है येश्व को नेडे होकर पढ़ सकते है सेवा देवेचे खास काले है के प्रबु येश्वनों तसी नजदी की वेच्चा नेडे होके पढ़ सकते हो विश्वास भवित्रताई धर्म की बाते सचाई की बाते जो दुनिया में परकट नहीं हुआ वो एक सेवा को परकट किया जाएगा विश्वास तरमदियां गलां सचाई जो दुनिया देवेचे परकट नहीं हुँदियां वो एक सेव को देवेचे परकट हकुईतियां जाएगाने उसनों दसीयां जाएगाने अब सब लोगों से आखरी एक नमर बिंती है इस जलाली सेवा में आकरी दम तक कड़े होकर जिस के लिए प्रभु ने मुझे बुलाया है उस सियोन में पहुंचने के लिए आप सब लोगों से प्रादना मांगते हुए मैं अपनी कवाई को कतम कर रहा है जिससरोचंद देनाल परमेश ने मनों सेवा लिसाप लिए है और परमेश याड़ ओकोर मेहमय विचे भूंचन देख भी स्योन विचे校्ड दाकल होंड़ी मेरी अपाकर ले बिंती है के ऐसंवा ने मेरी प्रासन besoin講य याद कियो प्रेज़ ओस्डी एक धूँ झाल लिए मुद अवर खै करिसा खाल है कि भूले हैं उसकी बंढ सकतते का थन्हुत खाल है